लोकसभा उम्मीदवारों की लिस्ट को लेकर एमपी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि अगले एक दो दिन में कभी भी प्रत्याशियों की पहली सूची जारी हो सकती है। वीडी शर्मा ने कहा कि बीजेपी के पास चुनाव प्रचार के लिए काफी समय है।
Madhya Pradesh में चुनाव जाएगा अप्रैल एंड में। प्रत्याशी हो सकता है आज कल परसों कभी भी घोषित हो जाए, तो हमारे पास पर्याप्त टाइम है।
और Bhopal से हमारे सहयोगी अजय दुबे लाइव जुड़ गए हैं। अजय, देखिए, पहली सूची को लेकर कहा जा रहा कि कभी भी जारी की जा सकती है और यह भी कहा है प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कि बीजेपी के पास पर्याप्त वक्त है, काफी वक्त है जब हम प्रचार कर सकते हैं। क्या कुछ और जानकारी मिल पा रही है?
बिल्कुल, भारतीय जनता पार्टी ने आज मोदी संकल्प अभियान को लेकर आज कार्यशाला का आयोजन किया और उसी दौरान वीडी शर्मा ने ये बयान दिया है कि लोकसभा चुनाव को लेकर खास तौर से उन उम्मीदवारों की लिस्ट, पहली सूची को लेकर कि एक दो दिन में सूची जारी कर दी जा सकती है ताकि भारतीय जनता पार्टी के जो लोकसभा के प्रत्याशी हों उनको प्रचार के लिए पर्याप्त समय मिल सके। और इसके साथ साथ कार्यशाला में आज जो है संकल्प पेटी जारी की गई है, अलग-अलग लोकसभाओं के लिए संकल्प पेटी भेजी गई है, उसके जरिए अलग-अलग वर्गों के युवाओं के, पढ़े लिखे और बुद्धिजीवी वर्ग के और आम जनता क्या चाहता है, विकसित भारत को किस तरह से देखना चाहता है, उसके सपने में देश का दृश्य क्या है, उसे लेकर वो क्या सुझाव, क्या बदलाव चाहता है, उसके लिए, लिए उनतीस पेटियां जारी की गई हैं।
हम्म।
अलग-अलग लोकसभा क्षेत्रों में ये पेटियां भेजी गई हैं, उन पेटियों के जरिए लोग सुझाव देंगे।
हम्म।
अलग-अलग चौराहों पर ये पेटियां रखी जाएंगी अलग-अलग दिन में, ताकि लोग अपना सुझाव दे सके जो समाज में और सरकार में और नियमों को लेकर जो बदलाव चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके साथ साथ एक मिस कॉल नंबर भी भारतीय जनता पार्टी ने आज कार्यशाला के बाद जारी किया है, उसके जरिए लोग अपना सुझाव दे सकते हैं। उस, उस नंबर पर मिस कॉल मारना होगा।
हम्म।
मिस कॉल मारने के बाद जिस जो व्यक्ति मिस कॉल करेगा उसके मोबाइल पर एक लिंक आएगी, लिंक में अपना नाम और पता लिखने के बाद आप सरकार को सुझाव दे सकते हैं। ये मोदी करीब Madhya Pradesh में एक करोड़ लोगों से सुझाव लेने का जो है टारगेट रखा गया है।
हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी लगातार जनता के मन को टटोलने की कोशिश कर रही है, क्योंकि लोकसभा का चुनाव है और लोकसभा चुनाव में मोदी के संकल्प में जनता की तमाम जरूरतों की और जो जनता बदलाव चाहती है उन मुद्दों को समाहित करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने मिस कॉल नंबर जारी किया गया है।
हम्म। ठीक
उसके साथ संकल्प पेटी भी अलग-अलग क्षेत्र।
ठीक है अजय, बहुत शुक्रिया। निश्चित तौर पर ये जो तैयारियां की जा रही हैं एक सफल मार्ग तय कर रहे हैं बीजेपी की ओर से। चलिए, बहुत शुक्रिया तमाम महत्वपूर्ण जानकारी हमसे साझा करने के लिए।